जब इरान की ये मिसाइल फायर की जाती है तो तस्वीरें ऐसी होती है जब इरान की ये मिसाइल अपने टार्गेट पर गिरती है तो धमाखा ऐसा होता है अब यही मिसाइल रूस पहुचने वाली है और समझ लीजिए कि इस मिसाइल को लेकर बात पक्की हो गई है ये है इरान की फतेव 1-1-0 मिसाइल अमेरिका इसकी दहशत जानता है इस्रेल इसका खौफ समझता है और अब इसी मिसाइल के जरिये पुतिन योगरेन को डराना चाहते हैं रिपोर्ट ये है कि इरान की ये मिसाइल रूस पहुचने वाली है और ऐसा अक्टूबर में ही हो सकता है फतेव 1-1-0 को टेस्ट हुए पूरी दुनिया ने बहुत देखा है अब इसकी असली हमले वाली लॉंचिंग भी दुनिया जल्दी देखेगी ऐसा क्यूं होगा इसकी बारे में वाशंटिन में मौजूद इंस्ट्यूट ओफ स्टडी ओफ वार ने बहुत साफ साफ बात बता दी है 18 अक्टूबर को इरान पर संयोक्त राश्व की तरफ से लगे मिसाइल और डून बेचने की पाबंदी खत्म हो रही है और उसके बाद इरान अपनी मिसाइल और डून खुलम खुला बेच पाएगा अब सवाल है कि आखिर ये कैसे तै हुआ कि ये मिसाइल भूस खरीदेगा तो जवाब है कि 19 सितंबर को भूस के रक्षा मंत्री सरगेई शोईगू ने इरान का दौरा किया था ये दौरा बहुत सीक्रेट रखा गया हलाकि जो तस्वीर सामने आए उसमें ये साफ हो गया कि सरगेई शोईगू इरान की मिसाइल देखने तहरान आए इरान ने उनके सामने अपने एक एक हथियार की डीटेल रखी इसमें ड्रोन भी थे और पलेस्टिक मिसाइल भी ठीक वैसे हथियार जो रूस को योकरेन में लड़ने के लिए चाहिए इरान के एरो स्पेस फोर्स के कमांडर ब्रिगेटियर जन्रल आमर अली हाजी जादे साथ साथ थे और वो बता रहे थे कि रूस को क्या क्या लेना चाहिए किस हथियार से उनकी जरूरत पूरी हो सकती है इसमें सबसे खास रही फत्य वन वन जीरो मिसाइल सरगी शोईगो ने इस मिसाइल को बहुत गोर से देखा उन्हें बताया गया कि ये कितनी खातरनाक और सकीक मिसाइल है और ऐसे हथियार से रूस जेलेंस्की के बड़े बड़े अट्टों को मिट्टी में मिला सकता है सरगी शोईगो इस मिसाइल को देखकर काफी खुश हो अब इससे ये बात साफ हो रही है कि 18 तारीक को जब इरान की मिसाइल सेल पर पाबंदी हटे तो इसका सबसे बड़ा फाइदा रूस को ही होगा और सबसे बड़ा नुकसान सिर्फ योक्रेन को नहीं होगा ये बात भी तै फटह 110 मिसाइल को लेकर डर इतना ज़ादा क्यूं है क्यूं है इतना ज़ादा खौफ क्यूं इरान और रूस के दुश्मन बहुत ज़ादा घबराए हुए है इसकी बहुत सी बारीक बाते हैं आपको एक एक करके बताते है क्यूं इतना ज़ादा खौफ इस टैक्टिकल शॉर्ट रेंज बैलेस्टिक मिसाइल को लेकर है इरान की ये मिसाइल 300 किलोमेटर की रेंज तक हमला कर सकती है इसकी रेंज 300 किलोमेटर है और 300 किलोमेटर की रेंज में जो भी इसके दारे में आए उसे नेस्त नाबूद कर देगी उसे तबाह कर देती है यानि की शॉर्ट रेंज मिसाइल जरूर है ये शौर्ट रेंज मिसाइल होने के नाते कम दूरी के टागेट पर बहुत बड़ी तबाही मचा सकती है साड़े तीन हजार किलो भाली इस मिसाइल में 500 किलो ग्राम का वारेड है ये साड़े तीन हजार की किलो की जो मिसाइल आप देख रहे हैं फतह 1110 500 किलो का वारेड ले जाने में सक्षम है ये यानि कि जहां ये मिसाइल गिरती है वहां 500 किलो वाले बम का धमाका होता है जो सर्फ और सर्फ अपने साथ तबाही लेकर आता है ये अपने टागिट के तीन मीटर के दाइरे में गिरती है और एक बैलेस्टिक मिसाइल का इतना ज़ादा सटीक होना यकीन मानिये बहुत बड़ी बात है ये मिसाइल मिडल इस्ट में अमेरिका के खत्रे को देखते हुए बनाई गई थी और यही बात है जो पुतिन को बहुत जादा इस फते 1110 मिसाइल के बारे में पसंद आ गई है ये मिसाइल इस वक्त हमास के पास है हमास वो इसलामी चर्वपत्थी और्गनाईजेशन है जो कि इस वक्त पलेस्टाइन में एक्टिव है और इस्राइली सेना को खदेरने में सक्षम है फते 1100 वाकई बहुत खदरनाख मिसाइल है इस मिसाइल के नए वर्जन फते 313 इससे पहले अपना प्रैक्टिकल दिखा चुकी है इसी मिसाइल से इरान ने इराक में मिलिटरी बेस पर हमला किया था यही मिसाइल है जिससे इरान ने जनरल कासिम सुलिमानी के हत्याखा बदला लिया था फते 313 की रेंज फते 110 से जदा है यही वज़े है कि इरान ने इराक में अमेरिका के मिलिटरी बेस पर ये मिसाइल दागी थी इस मिसाइल के धमाकों ने सौ से जादा अमेरिकी फौजियों को जहनी रूप से बड़ी चोट पहुँचाई थी जिससे ट्रामेटिक ब्रेन इंजिरी भी कहते हैं हमले के बारे में दफसील से जानने के लिए पहले देखिए ये मिसाइल क्यों खबरों में है आमेरिका से लेकर यूरॉप तक मीडिया इसी मिसाइल की बार कर रहा है इसरेाल में भी यही मिसाइल चर्चा में है पुतिन ने एरान से फटव 1-1-0 को लेकर बात पक्की कर ली है यूक्रेन की मीडिया और सरकारी सोर्स भी अब इरान के इस मिसाइल को लेकर बहुत ज्यादा दैशत में है इरान की ये मिसाइल 2002 में तैयार की गई थी इसका निर्माण 2002 में हुआ था और तब से इसके कई वर्जन बनाये जा चुके हैं इसका Advance 1 वर्जन जो है वो जादा इस्तिमाल किया जाता है इसका आधूनेक और लंबी रेंज वाला वर्जन 313 है इसकी रेंज 500 किलोमेटर से जादा की है यानि कि 500 किलोमेटर के दायरे में जो भी इसके टागेट पर आता है वो खत्म तबा हो जाता है और इस मिसाइल ने खुद को साबित करके दिखाया भी है योकरेन और इस्रेल के Intelligence रेपोर्ट दाबा कर रही है कि रूस को फत्या 110 के साथ जुल्फिकार बलेस्टिक मिसाइल भी मिल सकती है इन दोनों की रेंज 300 किलोमेटर से जादा है जब से ये बात इरान के दोश्मनों को बता चली है वो घबराय हुए है जब से ये बात ЗЕЛЕНДСकी को बता चली है वो बहुत दाशत्मे है अब उनकी एक ही दिमांड है कि किसी भी दरे युकरेन की फोच को ऐसे एर डिफेन्स से लेस्टिया जाए जो एरान से मिलने वाली ड्रोन और मेसाइल को काउंटर कर सकी सьогоднішній російський обстріл ракетами і ड्रोनами Теж призвів до нових перебоїв з електрикою Але це виправляється Відновлювальні роботи тривають Така форма терору не дасть Росії нічого Навіть зараз, коли ми ще не маємо достатньої кількості систем ППО जैलन्सकी को ये बात पता चल गई है कि फतेव 110 मिसाइल को रोकना बहुत मुश्किल है और इसमें अमेरिका भी पूरी तरह फेल साबित रहा है आठ जनवरी 2020 को इरान ने जब इराक में अमेरिका के दो मिलिटरी बेस पर हमला किया ये उसकी सैटलाइट तस्वीरे है इरान ने चुन-चुन कर अमेरिका के अड़ों को तबा किया था कई हैंगर, कई कमांड कंट्रोल सेंटर पूरी तरह तबा हो गए थे अमेरिका को हमले की जानकारी तो मिल गई थी इसलिए उसके सैनिक आसपास अंडरग्राउंड हो गए थे लेकिन अमेरिका के एर डिफेंस सिस्टम इरान की फत्व 1-1-0 मिसाइल को रोकने में नाकाम रहे थे इरान ने ऐसी करीब 20 मिसाइले दागी थी ये जहां गिरी, वहां ऐसे ऐसे गड़े बने और 100 से ज़ादा अमेरिकी सैनिकों को धमाकों से गहरा सदमा पहुँचा था ऐसी ही मेसाइल पावर से पुतिनलेस होना चाहते हैं ताकि वो जैलन्सकी को वो आला सबक सिखाएं जो इरान ने अमेरिका को सिखाया था ये ना सिर्फ जैलन्सकी के लिए खत्रा है अब इरान के तेवर समझने हैं तो आप दो तज़्वीरों को बहुत गहर से देखिएगा इरान ने पहले 19 सितंबर को रूस के रक्षा मंत्री सरगेई शोईकू को फटह 1-1-0 मिसाइल दिखाई और फिर 22 सितंबर को यही मिसाइल अपने बहुत ही खास परेड में दुनिया को भी दिखाई ये काले रंग वाली मिसाइल फटह 1-1-0 को देखाने का मकसद है कि इरान और रूस के दुश्मन काबो में रहें सवाल है कि रूस और इरान साथ आए तो जैलेंस्की क्या करेंगे एर डिफेंस तो ठीक है लेकिन ठककर तो बराबर की होनी चाहिए इसलिए जैलेंस्की के ओपरेशन को भी बहुत गोर से समझेगा जैलेंस्की को अब अब अटकम्स मिसाइल मिलने जा रही है जो हाइमर्ज जैसे लॉंचर से दागी जाती है इसकी रेंज 300 किलोमेटर होती है अमेरिका से लेकर योकरेंट तक तमाम मीडिया और देश की सरकाने अब इसी मिसाइल की बात कर रही है अटकम्स मिसाइल पर अमेरिका ने अभी तक खामोशी बनाय रखी थी लेकिन अब वो ये मिसाइल योकरेंट को भीज रहा है अगर जैलन्सकी को ये मिसाइल मिली तो उनके हमले रूस के अंदर तक होंगे और ये युद्ध का दायरा बढ़ाने वाला बड़ा खत्रा हो सकता है अमेरिका को मालूम है कि जैलन्सकी इरान से सप्लाई किये गए शाहिद 136 के आगे लाचार हो चुके है और अगर उन्हें फतेव 110 जैसे मिसाइल मिली तो रूस की फौज कैसे क्यों को रौनते हुए आगे बढ़ जाएगे कि आगे लूस कैसे आगे लगाराइब टर निवाइब को बुनाइट अबस्ता बड़ाइब को कि अवे घू बड़ाईब कर दियने वाली कि एले लिए लागे ज्त वे और जालें के ये लिग्त आफे लेन प्तीने देंपरा है को, ये जए को अवी।-धेब्सलेथ बेश्यानींकिज के दुज़ी खब ये इव दत चांथ नचेही हैarle इससे पहले एरान के शाहिद 136 ने बहुत बड़ी तबाही मचाई है यह वाकई बहुत खतरनाक ड्रोन है जो अकेले हमला नहीं करता बलकि एक साथ कई ड्रोन लॉंच किये जाते हैं यह अत्मगाती ड्रोन है इन्हें एरान का कामिकाजे ड्रोन भी कहा जाता है जो योकरेन की पोजिक्शन पर अटाक कर रहे हैं देखा जाए तो इरान अब सीधे तोर पर नहीं तो एक अलग मोर्चे पर अमेरिका को सबक सिखाना चाहता है और इसलिए उसने अपनी ड्रोन वाली ताकत रोस को दी है जब ब्रोन से अटाक होता है तो आस्मान से तबाही बरसती है ये इसका ओरिजनल वीडियो है ब्रोन जब ऐसे गिरता है तो बचने का कोई तरीका नहीं रहता ये स्वाम अटाक यानि एक साथ मधुमक्यों की तरह हमला करते है ये जहां टार्गेट करते हैं वहीं हमला करते हैं ऐसे ही हत्यारों की सबसे बड़ी प्रयोग शाला बन चुका है योकरें इरान ऐसे युद में एक नई एंट्री है और उसके ड्रोन इरान की ड्रोन पावर को पूरी दुनिया में पहचान दिला चुके है अब बारी फते 1-1-0 मिसाइल की है जो पुतिन को घजब की पावर देगी इरान के हथियार मिलने से पुतिन को जबरदस्ट फायदा हुआ है जबकि जैलन्सकी को अब बड़े नुकसान का खत्रा समझ में आ गया है क्योंकि अब ब्रोन के साथ रूस के पास इरान की मिसाइल भी आने वाली है पुतिन और इरान की दोस्ती अक्टूबर के महीने में अमेरिका और नैटो को बहुत धक्का पहुचा सकती है इरान से निकाली गई आग अब योकरेन में नए शोले भड़काने वाली है और पुतिन इसके लिए पूरी तरह तयार हो चुके है